आज की जो वीडियो है ना, बहुत ही ख़ास होने वाली है। प्लास्टिक की बाल्टी पर चाहे कितने भी ख़तरनाक दाग लगे हुए हों, बिल्कुल आप सेकंडों में क्लीन कर सकते हैं। RS kitchen gyan YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ऐसी यूज़फुल टिप्स मैं इस चैनल पे लाता रहता हूँ। तो देख सकते हैं कंडीशन, प्लास्टिक की बाल्टी है। प्लास्टिक की बाल्टी हो, चाहे टप हो, चाहे मग हो, चाहे कोई प्लास्टिक की परात हो, बिल्कुल दाग लग गए, ख़राब हो चुकी है, तो आप उसको बिल्कुल नया करेंगे। दो चीज़ों से आज हम क्लीन करने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देख सकते हैं कंडीशन अभी हमारी स्टील की, सॉरी प्लास्टिक की बाल्टी की कंडीशन, ये कुछ भी नहीं है, इससे भी ज़्यादा कंडीशन में ख़राब हो वो बिल्कुल नया हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हम पहले हार्पिक लेंगे। देखिए आपने, आप कभी भी वीडियो देखेंगे यूट्यूब पे तो हार्पिक से ज़्यादातर लोग यूज करते हैं, लेकिन हार्पिक से साफ़ करने के बाद में ना फिर भी कुछ ना कुछ दाग रह जाते हैं, ठीक है ना। तो इसके साथ में मैं जो चीज़ लेने वाला हूँ ना, कसम से बोल रहा हूँ, बिल्कुल हाथ लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, हल्का सा हाथ छुआएंगे आप, बिल्कुल ऐसे हो जाएगा बिल्कुल नया। लेकिन दूसरा जो केमिकल है वो लेना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पे ना, देखिए ढक्कन में मैंने केमिकल लिया है जो पानी के जैसा दिख रहा है, ठीक है। इस केमिकल को मैं बताऊंगा, बहुत ही गजब का केमिकल है। इस केमिकल से आप स्टील को भी क्लीन कर सकते हैं, लेकिन हार्पिक से आप स्टील को क्लीन नहीं कर सकते, क्योंकि वो काला कर देता है हार्पिक। तो वीडियो को पूरा देखना है। अब आप ये मत सोचना कि इस बाल्टी को तो हम हार्पिक से भी क्लीन कर लेते हैं, लेकिन हार्पिक से इतना क्लीन नहीं होता जो मैं ये दूसरा केमिकल लिया है। इसको बताऊंगा मैं आप कहाँ से इसको परचेज़ करना है, लाना है। तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं है, वीडियो को पूरा देखना है, कहीं से भी स्किप नहीं करना है। देखिए एक हाथ में मेरे फ़ोन है, दूसरे हाथ से देखिए मैं, आप समझ सकते हैं, दूसरे हाथ से हम हल्के हाथ ही लग सकता है, ना कि हम दोनों हाथों से इसको यूज कर रहे हैं, मतलब सफा साफ़ कर रहे हैं। अगर दोनों से मैं साफ़ करता तो बहुत ही जल्दी और अच्छे से साफ़ हो जाता, लेकिन हल्का हाथ लगाने की ज़रूरत है। केमिकल केमिकल जो है इतना बेहतरीन है कि आप यकीन नहीं कर पाओगे। बहुत ही कम खर्चे में आप ख़राब से ख़राब बाल्टी को बिल्कुल क्लीन कर सकते हैं। लेकिन इन दोनों केमिकल से आप कोई भी स्टील को क्लीन ना करें, क्योंकि मैंने पहला जो केमिकल लिया है वो हार्पिक है, जिसे हर इंसान जानता है। तो अभी कंडीशन देखते जा रहे हैं ना, ये प्लास्टिक की बाल्टी इतनी ख़राब थी, बहुत ज़्यादा ख़राब, बहुत ज़्यादा दाग लगे हुए थे। देखिए हल्के हाथों से ही बिल्कुल क्लीन हो गई बाल्टी। तो गजब का तरीका मैंने इस वीडियो में बताया है। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे और भी अच्छी वीडियो बनाने का हौसला देता है। लेकिन कमेंट ज़रूर करें आप कहाँ से हैं, ताकि मैं thanks कह सकूँ आपको। तो देखिए अब हम इसको धो लेते हैं और आप कंडीशन देख ही रहे हैं। ये देखिए तो दो केमिकलों से हमने प्लास्टिक की बाल्टी को क्लीन कर लिया है। दूसरा जो केमिकल है, इसको आप अपने घर पे ज़रूर लाएं। दूसरा जो केमिकल है वो है कास्टिक सोडा। कास्टिक सोडा आपको किराना स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। आपको क्या करना है, थोड़ा सा गर्म पानी कर लेना है, लगभग आधा गिलास या एक गिलास। उसमें अगर एक गिलास ले लिया तो एक चम्मच या डेढ़ चम्मच आप कास्टिक सोडा डाल दीजिए और आप बाल्टी को क्लीन कर सकते हैं। या इसमें मैंने ज़्यादा से ज़्यादा चार पांच ढक्कन मैंने कास्टिक सोडा पानी यूज़ किया था हार्पिक के साथ में। तो अभी इसका कंडीशन देख रहे हैं, बिल्कुल क्लीन है हमारी बाल्टी। Thank you so much.